नमस्कार 15 तारिक वो तारिक है जिसका इंतजार आप लोग कर रहे थे कि शुब दिन कब शुरू होंगे तो जनवरी 15 से मकर संक्रांती का दिन होगा सूर्य मकर राशी में प्रवेश कर जाएंगे और यहीं से शुब दिनों की शुरुवात हो जाएंगे और सारे शुब काम आप करने प्रारंब कर देंगे चाहे वो शादी हो चाहे वो मुंडन हो चाहे ग्रह प्रवेश हो चाहे नामकरन हो जो भी शुब काम होते हैं तो मकर संक्रांती की आपको शुब कामना है और लोडी की भी शुब कामना है 14 सारी को लोडी बनाई जाएगी उसकी भी शुब कामना है देखिए मकर संक्रांती में सूर्य मकर राशी में प्रवेश करते हैं और यहीं से सर्दी कम होनी शुरू हो जाती है रात छोटी दिल नम्बे होने शुरू हो जाते हैं सूर्य जब मकर राशी में जाते हैं तो मकर राशी शनी की राशी है सूर्य और शनी आपस में शत्रू है लेकिन ये आपस में लड़ते नहीं हैं यहां पर यानि मकर संख्रांती के दिन सबसे पहले आप एक काम करिएगा, सुबे जल्दी उठीएगा, रिष्टान करिएगा, पवितन ददी में कर सकते हैं, या आप घर में गंगा जलका प्रयोग करके कर सकते हैं, देर तक बस सोईएगा, पहली चीज, साफ कपड़े पहन कर, मंदिर भगवान के दर्शन करिए किसी भी प्रकार के शनी के अशुप प्रभावों से दूर करने के दो उपाय पहले ही बता देता हूँ पहला उपाय ये है कि गुड़ की जो रेवड़ी होती है जिसमें सफेद तिल लगे होते हैं लोगों को बाटिए, खुद भी खाएए, लोगों को भी चलाएए, गरीबों को दिजिए खिछडी गदान करिए, कच्ची या पक्की जैसा भी आपको ठीक लगे दूसरा उपाय ये है कि आपको भगवान शंकर के मंदिर जाना है दो चम्मच शुद देशी गी से शिबलिंग को लेपना है उसके बाद एक ग्लास में कच्चा दूद लेना है गाएं का उससे धार बना कर चढ़ाना है फिर उसके आज साफ जलसे या गंगा जलसे शिबलिंग को साफ कर लेना है एक चुटकी काला तिल एक चुटकी सफेद तिल और पीले पुष्प भगवान शंकर को अर्पित करने है और ओम नमश्वाएं मंत्र का कम से कम एक माला यानि 108 पार जाप करना है वहीं पर खड़े होकर या बैठकर आसन लेकर विधी पूरवन और भगवान से अपने कश्टों की मुक्ती के लिए प्राक्ता करनी है आपके शनी से संबने जितने भी कश्ट हैं और दूर हो जाएंगे नौकरी वैपार में तरक्की आपकी होनी शुरू हो जाएगी इसके साथ साथ आप लोग जितना हो सके आदान करिए गेहू का दान करिए, गुड का दान करिए, तांबे का दान करिए यह सब दान करना आपके लिए बड़ा ही शुब रहता है एक और उपाए आपको बता देता हूँ, यह महा उपाए है यह उपाए यह है कि मकर संस्वारम्ती के दिन गन्ये खीर और सूर्य भगवण अगले एक महीने के जब मकkin राशी में जाएंगे तो आपकी राशी के लिए चा लेकर आएंगे यह मैं आपको बता रहा हूँ और यही जानकाई चंद राशी नाम राशी पर अधारित होगी एक बात और नोट कर लिए जब तक आप अपनी जन्म खुणली नहीं बनवाएंगे तब तक आपको शुप पढ़ानाम नहीं मिलेंगे क्योंकि जन्म खुणली में बैटे हुए ग्रही तै करते हैं कि आपको क्या अच्छा मिलने वाला है क्या बुरा मिनने वाला है तो अब बात करते हैं आपकी राशी की हम बात करते हैं धनू राशी की धनू राशी की जाते हो के लिए सूरे नमभाकिस्वामी है और दूसरे घर पे इस्तित हो रहे हैं इदे एक घर ब्रस्वती का है यहां पर राहू भी कभी कभी आते जाते रहते हैं तो सूरी इस घर पे आपको जो परिणाम देगा उसे आपका भागी का साथ आपको मिल रहा है यानि किसमेच चमक रही है और आपको आपके पिता का समर्थन हासिल होगा अगर पिता से कोई लड़ाई चगड़ा वाद विवाद है तो ख़ड़ पहुँझाएगा पिता की मदद से पिता के यान से पिता के अन्वोव से पिता के पैसे से आप तरक्य कर सकते हैं विदेशी रास्तों से धंद कमाने के आपको मौके मिल सकते हैं बार में खुशिया आएंगे आपको जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और आपके पारेवारी जीवन में खुशियाओं सुख और सम्रद्धी यहाँ पर धनुराशी वालों को मिल रही है करियर की मोर्चे की बात करें तो आप अपनी समर्पित यानी की कतना डेलिकेटिड मैनर से आप आगे बढ़ेंगे किसमत का साथ मिलेगा और जो काम करेंगे उसमें परशनशा मिलेगी कामयाबी मिलेगी विदेश से कोई नौकरी प्राप्त हो सकती है कई तरीके के नए उसकर आपके जीवन में सूर अगले एक महीने में लेकर आ रहे हैं अगर आप वेफसाई के छेतर से चुड़े हैं तो भागी का साथ मिलेगा और अच्छा मुनाफ़ा कमाएंगे आपकी नई रननीतियां कामयाब रहेंगी यानि आपकी प्लैनिंग्स कामयाब रहेंगी पैसों के संदर में बात की जाए तो किसमत आपका साथ दिने वाली है आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने में कामयाब रहेंगे आप जिस भी छितर में काम कर रहे हैं उसमें कड़ी मेहनत करते हुए आगे बढ़ेंगे बलकि आप पैसा कमाएंगे भी और पैसा जोड़ेंगे भी आपकी बहुत अच्छी आपधनी होने वाली है जीवन साथी के साथ आप ऐसे नदर आएंगे कि जैसे आप एक दूसरे के लिए हम बने तुम बने एक दूजे के लिए प्रेम संबंद में में यही होगा कहीं जीवन साथी के साथ या प्रेवी पेपका के साथ घुबने फिनने जा सकते हैं अच्छी योजना बना सकते हैं गोल्डेन टाइम एक दूसे के साथ इन्वेस्ट कर सकते हैं अच्छा समय है आपको शालिरी फिटनस बनाये रखने के लिए भी आपका दिमाग काम करेख और अपनी हेल्स पर भी ध्यान देंगे सूर्ज जब सेकेंड होस में जाते हैं तो सम्रद शाली ताकतवर बनाते हैं आपको और आप इश्वर पर विश्वास रखेंगे आप धन संचे करेंगे परशानिया होंगी लेकिन फिर भी धन संचे करेंगे आप कई कामों में दक्ष होंगे आप एक नहीं चार काम करने वाले इंसान होंगे ये भी कर लेंगे वो भी कर लेंगे उम्र के साथ साथ आप और आगे बढ़ते चले जाएंगे एक ए घंटा भीतेगा और एक ए घंटे में आपके अंदर नया नया अनुभा देखने को मिलेगा यानि वक्त से सीखते चले जाएंगे कुछ लोग टीवी मीडिया, शोशन मीडिया आट एंटराफ्ट में भी अपना हाथ साफ कर सकते हैं या उनको आता है तो उसमें कुछ अच्छा कर सकते हैं उसे पैसा भी कमा सकते हैं सूर्य आपकी अच्छी स्थती बना रहे हैं यानि मुह में दिक्कत हो सकती है, मुह का कोई रोग है तो डॉक्टर से जल्दी संपर करें, आप अपनी भावनाओं को सही तरीके से दूसरों के सामने पेश नहीं कर पाएंगे, यह आपकी कमी रहेगी इस समय में, या आप जो कहना चाहते हैं, वो कहना ही पाएंगे, या व आटाने की कोशिश करिए, और जो दिल में है, वो बोल दीजिये, काम बन जाएगा, डरिएगा, नहीं, आपके ननीहाल में, या आपके मामा, आपकी नानी, आपके नाना जी, अच्छा कमाने वाले हैं, ननीहाल में पैसा आने वाला है, आपकी किसमत से, आपकी बेटी, ज तो जिलिए में आपके तीन चीजे बहुत हो जाती है, एक तो आप बहुत ही कवादी हो जाते हैं, पैसा किसलिए कमाते हैं, मुले ये चाहिए, मुले वो चाहिए, मुले ये चाहिए, दुनिया के हारे सारे सुक चाहिए, और सारे सुकों को खरीदने के लिए पैसा और आप सूरे हैं यानि राजा हैं तो इतनी आसानी से हारेंगे नहीं मजबूल सूरे आपको 77 आर्पन सम्मान देता है कमजोर सूरे आपको पीछे ले जाता है मजबूल सूरे आपको हर परिष्छा परत्योकता में जीतने का रास्ता दिखाएगा आप दूसरों से लड़ाई लड़ेंगे और जीतेंगे चलाकी से बैमानी से नहीं मेहनस से जीतेंगे आप वित्य शुरक्षा यानि अपने फाइनिशल स्टेटस को मजबूत रखने की कोशिश करेंगे कमाएंगे और जोड़ेंगे इंवेस्ट भी करेंगे और अगर पीडित सूर्य होगा तो जगड़ें बहुत होंगे आँखों में दिक्कत होगी माइग्रेन हो जाएगा कामी नहीं कर पाएंगे बस लड़ से लड़ से लड़ से लड़ते ही वक्त बिच जाएगा तो सोच लीजिए सूर्य कमजोर है तो लड़ लड़कर लड़ समझ जीरो हो जाएगा और सूर्य अगर अच्छा है तो अच्छा करकर आप हीरो बन जाएगे सूर्य यहां पर आपको आतनिर्वर बना रहा है अपने काम जो भी काम करते हो उसमें expert बना रहा है, बहन बेटी जो आपके अगर हैं, तो उनकी जीवन में खुशाली लेकर आ रहा है आपके पार इतना पैसा आएगा इतना संपन्न कर देगा कि सूर्फ कि आप अपने रिष्टेदारों को भी कुछ दे पाएं, आपको एक अच्छा ताकत है, उससे पैसा कमाएंगे आप शत्रू का नाश करेंगे और आपका कोई भाई बहन अगर इस योग यह है कि उसे विदेश जाना है तो उस चला जाएगा या चली जाएगी आपकी घर में बात सुनी जाएगी, आपको चन्रमा से संबंदे चीजों का दान करना चाहिए दूद का दान करना चाहिए और आप लोगों का कल्यान करते रहे यानि लोगों का भला करते रहे जिस आप से संब्भव है और लोगों का भला करें हरिवज प्रान सुनना आपके लिए बहुत अच्छा होगा सूरी को गुड़, पानी में गुड़ मिलाकर जल देना आपको बहुत अच्छा होगा, उगते सूरज को सरकारी अधिकारियों को खुश रक्षियों से लड़ाई जगरना करें महिलाओं के साथ संपत्ती और जमीन से जोड़े विवादों में नाफसे दूर दूर रहकर काम करें मुफ्त का परशाद लंगर आपको नहीं लेना है मुफ्त का दूद पीना पर दूद बट रहा है कुछ बट रहा है मुफ्त का दूद पीना आपको यहानी कारक होगा लोग आपकी नेकी को याद रखने वाले है इस्क्रियों से लडाई जगरे से दूर रहना है परिवार में इस्क्रियों की वज़े से लडाई जगरा हो सकता है पिता से भी कुछ थोड़ी तूतू में हो सकती है फिर बार-बार कह रहा हूँ चंद्रमा से संबंदी चीजे गिफ्ट में नहीं लेनी चाहिए आपको इस समय में अगर महिलाओं से संबंदी कोई समस्या है मालोक किसी महिला से किसी भी तरीकी कोई समस्या हो गई है तो शनी की उपाय करें जैसे बादाम का तेल किसी धरमिस्थान पर दान दे दें तो जो महिला से आपका 37 का अंकड़ा है वो सौल हो जाएगा यहू गुड या लोहे की कड़ाई भी आपको दान देना मंतरमिस्थान में लाबकारी रहेगा फिर मैं कहरा हूँ जिनका सूरी खराब है वो फसते हुए नजर आ रहे हैं और जिनका सूरी अच्छा है वो हसते हुए नजर आ रहे है तो जनम कुंडली में सूरी का मजबूत होना बहुत जरूरी है हसोगे या फसोगे यह तो आपकी कुंडली तैय करेगी अब कुंडली कितनी इंपॉर्टेंट होती है जीवन में मैं आपको अब बता रहा हूँ जहान से सुनिएगा आप परिशान है किस बात से परिशान है नौकरी नहीं लग रही है वैपार अच्छा नहीं चल रहा है प्रमोशन नहीं हो रही है कैसे अपने घर परिवार को चला पाऊँगा कैसे अपने जीवन में सफल बन पाऊँगा मैं क्या करूँ मैं मेहनत करता हूँ मैं सुबह से शाम तक लगा रहता हूँ या लगी रहती हूँ लेकिन मैं वो नहीं कर पा रहा मैं वो नहीं कर पा रही जो मुझे करना है आपकी कोशिशे तब तक सफल नहीं हो करती जब तक आपकी जरम कुणली का हर एक सितारा आपका साथ मा दे मैं साल 2024 में आपको ये गारंटी देता हूँ कि आप अपनी जर्मकुली की जाच कराईए मैं और मेरी पूरी टीम आपकी जर्मकुली के हर अशुब ग्रह को जाचेंगे परकेंगे और सराल उपाये बताएंगे जिसको एक समानी वेक्ती घर बैठे कर सकता है कौन सार रत्म पहनना है कौन सार उत्राक्ष पहनना है क्या दान करना है क्या नहीं करना है ये सब कुछ आपको बताएंगे लाइए अनेक मुसकराहट क्योंकि आप मुसकराइगे तो आपके साथ-साथ आपका परिवार मुसकराएगा अपने लिये नहीं अपने परिवार के बारे में सोचिए तो अपने सितारों को मजबूत कराना आपका परम करता है और हमारी ये गैरेंटी है कि हम आपको दुखी नहीं रहने देंगे अब अगला काम आपका है अपनी अपाइटमेंट टुक करने का